Hi guys, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एग्रीकल्चरल पॉइजन्स के बारे में। ये बहुत ही कॉमन टॉपिक है और इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे पहले इस फोटो से समझते हैं। तो इस फोटो में आप देख सकते हैं कि एक फार्मर कुछ पेस्टिसाइड्स छिड़क रहा है। तो इन्हीं पेस्टिसाइड्स के कॉन्टैक्ट के वजह से हमें Agriculture poisoning देखने को मिलती है। तो आइए जानते हैं इसमें कौन-कौन से पॉइजन्स होते हैं। तो एग्रीकल्चर पॉइजन्स में बेसिकली OPC यानी ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड्स होते हैं, ऑर्गेनोकार्बामेट्स होते हैं, ऑर्गेनोक्लोरिन्स होते हैं और पायरिथ्रॉइड्स होते हैं। तो ऑर्गेनोफॉस्फोरस क्या करते हैं, ये इरिवर्सिबल इनिबिशन करते हैं एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम की। और ऑर्गेनोकार्बामेट्स क्या करते हैं, ये रिवर्सिबल इनिबिशन करते हैं। अब ऑर्गेनोकार्बामेट्स के अंदर आता है एल्डीकार, प्रोपक्सर और कार्बरिल। बात करें ऑर्गेनोक्लोरिन्स और पायरिथ्रॉइड्स की, तो इनका सिमिलर मैकेनिज्म है जो कि है ये सोडियम चैनल्स को इनिबिट करते हैं। बात करें ऑर्गेनोक्लोरिन्स के एग्जाम्पल की, तो वह है एल्ड्रिन, एंड्रिन, डीडीटी, एंडोसल्फान। बात करें पायरिथ्रॉइड्स की, तो ये जनरली मॉस्किटो रेपेलेंट्स में होते हैं। अब आ जाते हैं सबसे पहले हम लोग ऑर्गेनोफॉस्फोरस कंपाउंड्स में। तो इसका टिपिकल स्मेल होता है केरोसिन जैसा, ये बहुत ही इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। बात करें मैकेनिज्म की, तो ये इरिवर्सिबल इनिबिशन करता है एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम का। तो आप जैसे कि देख सकते हैं एक साइनैप्स है यहाँ पे, ठीक है, इसमें आपका प्री साइनेप्टिक है, पोस्ट साइनेप्टिक है और साइनेप्टिक क्लेफ्ट है। तो इसमें आपका सबसे पहले आप देख सकते हैं वेसाइकल्स में जो है आपका न्यूरोट्रांसमीटर है, तो ये न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है, रिसेप्टर पे एक्ट करता है और फिर एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम जो है इसको क्लियर करता है और फिर से ये प्रोसेस होता है। लेकिन जब OPC poisoning होती है तो ये एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम जो है इनिबिट होता है, जिसके कारण ये न्यूरोट्रांसमीटर यहाँ से क्लियर ऑफ नहीं हो पाते हैं, जिसके कारण एक्सेस एक्यूमुलेशन हो जाता है न्यूरोट्रांसमीटर के का और हमें कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं कौन-कौन से सिम्टम्स हैं या क्लिनिकल फीचर्स हैं। तो हमें दो चीज़ देखने को मिलता है, वो होता है निकोटिनिक एंड मस्कुरेनिक। तो हम लोग याद कर सकते हैं आराम से निकोटिनिक को एक बहुत इजी तरीके से, जो है डम्बल्स। तो डी से हो गया डायरिया, you से यूरिनेशन, एम से मायोसिस, बी से ब्रेडिकार्डिया एंड ब्रोंकोस्पाज्म, ई से एमेसिस, एल से लेक्राइमेशन, एल से लेथार्जी एंड एस से सलाइवेशन। बात करें मस्कुरेनिक क्लिनिकल फीचर्स की, तो हम लोग स्टार्टिंग में जो है इनिशियली हमें मसल फेसिकुलेशंस देखने को मिलता है, लेकिन बाद में मसल पैरालिसिस भी हो जाता है। और अगर इस केस में अगर डेथ हुआ तो वो जनरली रेस्पिरेटरी मसल की पैरालिसिस की वजह से ही होगा। तो आप आसानी से जो है निकोटिनिक जो है उसको डम्बल्स वाले ट्रिक से आराम से याद कर सकते हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट क्लिनिकल फीचर्स हैं OPC poisoning की।
बात करें इसके ट्रीटमेंट की तो सबसे पहले हम लोग स्टेबलाइज करेंगे पेशेंट को और फिर उसको डीकंटेमिनेट करेंगे। अब जनरली OPC का आपका रूट जो होता है एब्जॉर्प्शन का वो होता है या तो जीआईटी, स्किन, इनहेलेशन। तो हम लोग जिस रूट से इनहेल जिस रूट से इन्फेक्शन हुआ है उसको डिकंटेमिनेट करेंगे। अगर ओरल हुआ है तो गैस्ट्रिक लवाज देंगे, अगर स्किन एक्सपोजर हुआ है तो कपड़े हटाएंगे और पानी से साफ करेंगे, और अगर इनहेल इनहेल किया गया है वो पॉइजन को तो उसको फ्रेश ऑक्सीजन देंगे ताकि क्लियर हो जाए वहाँ से पॉइजन। बात करें एंटीडोट की तो एंटीडोट जो है आपका ऑर्गेनोफॉस्फोरस का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंटीडोट है Atropine. तो ये स्पेसिफिक एंटीडोट है जो मस्कुरेनिक इफेक्ट्स को जो है वो काउंटर अटैक करता है। बात करें डोज की तो दो से चार एम जी आई वी में देंगे और हर दस पंद्रह मिनट में रिपीट करते जाएंगे जब तक एट्रोपिनाइजेशन ना हो जाए। और इसमें जो होता है डिक्रीज सिक्रीशन ऑफ लंग हो जाएगा और इसके यही हम लोग देखकर जो है एट्रोपिनाइजेशन समझ जाएंगे, क्योंकि ऐसे तो इंक्रीज सिक्रीशन हो जाता है लेकिन अगर हम लोग Atropine देंगे तो डिक्रीज हो जाएगा सिक्रीशन, तो हम लोग समझ जाएंगे कि हाँ काम कर रहा है सही और इम्प्रूवमेंट आ रहा है पेशेंट में। बात करें ऑक्साइम्स की तो ये कोलिनेस्ट्रेज एंजाइम जो होता है उसको रिएक्टिवेट करता है फॉस्फेट ग्रुप को हटाकर। इसके एग्जाम्पल की बात करें तो प्रैलिडॉक्सिम और ओबिडॉक्सिम है। अब हम लोग बात करें समरी की तो OPC poisoning में हम लोग Atropine और ऑक्साइम्स दोनों देंगे। Atropine देंगे ताकि जो भी मस्कुरेनिक और निकोटिनिक साइड इफेक्ट्स है उसके लिए, और और ऑक्साइम्स हम लोग देंगे ताकि आपका वो रिएक्टिवेट हो जाए वापस से एंटीकोलिनेस्ट्रेज एंजाइम। बात करें कार्बामेट्स की तो हम लोग सिर्फ इसमें Atropine देंगे क्योंकि इसमें रिवर्सिबल इनिबिशन होता है। और ऑर्गेनोक्लोरीन और पायरेथ्रॉइड में हम लोग कुछ नहीं देंगे, वो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट हम लोग देंगे डिपेंडिंग अपॉन the क्या क्लिनिकल फीचर्स और क्या सिम्टम्स पेशेंट में आ रहे हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you.